इधर पटना में मन की बात कार्यक्रम के दौरान विरोध के स्वर सुनाई दिए। जेडीयू नेता कार्यक्रम का विरोध कर रहे हैं। बड़ी खबर आपको बता दें, पटना में मन की बात कार्यक्रम के दौरान विरोध के स्वर सुनाई दिए। मन की बात कार्यक्रम को लेकर जेडीयू की ओर से हंगामा किए जाने की जानकारी मिल रही है। पटना में मन की बात कार्यक्रम के दौरान हंगामे की खबर सामने आ रही है। सहयोगी रितेश का रुख करते हैं और उनसे जानते हैं आखिर मन की बात कार्यक्रम को लेकर यह हंगामे की नौबत क्यों आई, क्या स्थिति बनी। जी रितेश।
देखिए, सबसे बड़ी बात है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज 100वां एपिसोड किया है मन की बात कार्यक्रम का। और मन की बात कार्यक्रम जब भी होता है, जाहिर सी बात है कि विपक्ष, उसका अपना विपक्ष धर्म है कि वो विरोध करे। तो उसी के तहत आज देखिए कि जो जेडीयू और आरजेडी के कुछ एक कार्यकर्ता हैं, उन्होंने कल ही ये प्लान बना लिया था कि 100वें संस्करण पर वो इस कार्यक्रम का विरोध करेंगे। लिहाजा उन्होंने जो bjp कार्यालय है उसके ठीक सामने धरना प्रदर्शन किया। हालांकि बहुत ज़्यादा तादाद नहीं थी और कोई बहुत बड़ा कार्यकर्ता, चाहे जेडीयू का कार्यकर्ता हो या फिर आरजेडी का कार्यकर्ता हो, वो नहीं दिखा। लेकिन जो कार्यकर्ता हैं, जो पार्टी से जुड़े हुए हैं, उन्होंने इस कार्यक्रम का विरोध किया। जाहिर सी बात है, विरोध करने से कहीं ना कहीं जो नेता जो चाहते हैं कि उनकी भी जो छवि है वो बने कि वो विरोध में है या उनका चेहरा चमके, कहीं ना कहीं वही मंशा थी, ज़्यादा संख्या नहीं थी, लेकिन कार्यक्रम का विरोध हुआ है। और सबसे बड़ी खास बात है कि bjp कार्यालय के ठीक सामने प्रदर्शन किया गया। हालांकि bjp नेताओं को साफ तौर से प्रदेश अध्यक्ष की तरफ से ताकीद किया गया था कि कोई भी विरोध करे आप संयमित रहें, कोई भी कुछ बोले आप उस पर रिएक्ट ना करें, क्योंकि सबसे बड़ी बात है कि आज bjp कार्यालय की अगर बात करें तो यहाँ पर मन की बात कार्यक्रम का आयोजन नहीं किया गया था। कार्यक्रम का आयोजन किया गया था अलग अलग मंडलों में, अलग अलग जहां पर जो मंडल अध्यक्ष हैं या विधायक हैं या सांसद हैं, उन्होंने कार्यक्रम का आयोजन किया था। और मुख्य कार्यक्रम जो है वो एसकेएम हॉल में, जहां पर पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी हैं, वो मौजूद रहे, वहां पर कार्यक्रम का आयोजन किया गया। bjp कार्यालय के बाहर जिन लोगों ने प्रदर्शन किया है, अब सोचिए कि प्रदर्शन की क्या रूपरेखा है कि कार्यक्रम आधे घंटे के अंदर समाप्त हो गया। तो कहीं ना कहीं एक तरह से जैसे राजनीति में चीज़ों को या मुद्दा भुनाने की जो बात कही जाती है, वही चीज़ यहाँ पर दिखी। लेकिन एक बात तय है दीपक की ये कार्यक्रम जो है ये बेहद महत्वपूर्ण है bjp के लिए, क्योंकि bjp अपने संगठन की ताकत, जो लिटमस टेस्ट होता है, इस कार्यक्रम के जरिए वो आजमा रही है। सभी आप सोचिए कि bjp ने 26,000 जगहों पर आज कार्यक्रम का आयोजन किया है और सभी जगहों पर, चाहे सांसद हों, bjp के विधायक हों, मंडल अध्यक्ष हों, बूथ अध्यक्ष हों, सभी लेवल पर कार्यक्रम का आयोजन किया गया है और कहीं ना कहीं कार्यकर्ताओं को एक बार फिर से जोड़ने की कोशिश की गई है। और पार्टी ये देखेगी कि कितनी तादाद में कार्यकर्ता जो है वो एकजुट हो रहा है और आने वाले समय में वो इसी के आधार पर फिर लोकसभा चुनाव के समर में कूदेगी। जी दीपक।
चलिए, चुनावी गहमा गहमी तो जुड़ गई मन की बात कार्यक्रम से, विरोध भी सुनाई दिया, लेकिन bjp संयमित नजर आई क्योंकि ये खास अवसर था। क्या कुछ खास इस कार्यक्रम के माध्यम से bjp संगठन के लिए और संगठन विस्तार को लेकर अपने लिए पा रही है?
देखिए, सबसे बड़ी बात है कि 100वां एपिसोड रहा है ये। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आए, कार्यकर्ताओं ने बड़ी ही तन्मयता के साथ उन्हें सुना और साल 2014 से अब तक मन की बात कार्यक्रम के 100 एपिसोड हो चुके हैं और इसमें कौन कौन से एपिसोड महत्वपूर्ण थे, किसमें बहुत महत्वपूर्ण बात प्रधानमंत्री ने कही, किसे तरजीह दी, इन तमाम बातों का जिक्र जो है वो प्रदर्शनी के माध्यम से किया गया है। और देखिए, bjp जो है, कहा ही जाता है कि रणनीति वाली पार्टी है, सांगठनिक एकता वाली पार्टी है, लिहाजा bjp कोई भी कार्यक्रम अगर करती है तो उसके दूरगामी फैक्टर्स होते हैं, उसके दूरगामी असर को देखते हुए ही वो कोई कार्यक्रम करती है। इस कार्यक्रम का भी मकसद यही था कि 100वां एपिसोड है, लिहाजा अगले साल देखिए कि लोकसभा के चुनाव होने वाले हैं और बिहार में जिस तरह से राजनीतिक परिस्थितियां, समीकरण बदले हुए हैं, ऐसे में कार्यकर्ताओं की एकजुटता बहुत ही बड़ी चुनौती है पार्टी के लिए। और कहीं ना कहीं पूरे देश में इस कार्यक्रम के जरिए, यानी 100वें एपिसोड के जरिए bjp ने एक तरह से लिटमस टेस्ट किया है कि उसका संगठन कितना मजबूत है, संगठन।
बिल्कुल, कितना उत्साह और कितनी एकजुटता है, कितना व्यापक है। धन्यवाद रितेश तमाम बातचीत और जानकारी के लिए। लेकिन